हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं विनोद कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं jagriti ऑनलाइन क्लासेस के अंदर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज स्टार्ट करेंगे हम फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम यानी मादा जनन तंत्र। मादा जनन तंत्र, female reproductive system, reproductive system. हमने मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में कंप्लीट देख लिया था। स्टार्ट करेंगे आज female reproductive system. Female reproductive system के अंदर सबसे जो प्राइमरी भाग होगा, प्राइमरी संरचना जिसके बिना काम नहीं चलता है, क्या बोलेंगे इसको? ओवेरी। क्या बोलेंगे इसको? ओवेरी। हमने एंडोक्राइन ग्लैंड के अंदर अंतःस्रावी तंत्र के अंदर देखा था, यानी इसके अंदर पाई जाती हैं ओवेरी पाई जाती हैं। तो सुनना फीमेल के अंदर कौन-कौन से पार्ट्स पाए जाते हैं। लेकिन एक बात मजे की बात, ये सारा जो ऑर्गन है वो सारे के सारे अंदर पाए जाते हैं, बॉडी के बाहर नहीं पाए जाते हैं। बॉडी से बाहर पाए जाते हैं उसको बोलेंगे हम एक्सटर्नल जेनिटेलिया बोलेंगे, यानी बाहरी जनन अंग बोलेंगे। हम बाहरी जनन अंग के बारे में अभी यहाँ डिस्कस नहीं करने वाले हैं। अभी हम देखेंगे सारा का सारा इंटरनल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन फीमेल के अंदर। तो फीमेल के अंदर एक कैनाल पाई जाती है, एक कैनाल पाई जाती है जिसको बोलेंगे हम बर्थ कैनाल। ये हो गया, ठीक है। तो इसके अंदर ये क्या हो गया, सबसे पहले वेजाइना। वेजाइना कहने का मतलब हो गया योनि। स्टार्ट कहां से होगा ये? योनि से, वेजाइना से। वेजाइना आगे जाकर खुलेगी किसके अंदर? ग्रीवा के अंदर। ग्रीवा कहने का मतलब इसको बोलेंगे हम सर्विक्स के अंदर, और ये होगी अपनी वेजिना, वेजाइना। और ध्यान देना, ये आगे जाकर खुलेगा गर्भाशय के अंदर। गर्भाशय, गर्भाशय कहने का मतलब यूटेरस, यूट्रस हो गया, ठीक है। और यूट्रस आगे जाकर खुलेगा लेफ्ट, ये वाला हो गया अपना राइट साइड, ये वाला हो गया कौन सा अपना लेफ्ट साइड, यानी फैलोपियन ट्यूब के अंदर इस वाली पाइप को, पूरी पाइप को बोलेंगे हम अंडवाहिनी। क्या बोलेंगे इसको? अंडवाहिनी, या फिर इसको बोलेंगे हम फैलोपियन ट्यूब बोलेंगे। और ये नीचे क्या होगा? अंडाशय। नीचे जो संरचना होगी उसको क्या बोलेंगे हम? अंडाशय बोलेंगे, ठीक है। अंडाशय कहने का मतलब क्या हो गया? ओवेरी।
तो ऐसी संरचना यहां पर है राइट साइड में, ऐसी कैसी संरचना यहां पर होगी, ये भी क्या कहलाएगी, उसकी फैलोपियन ट्यूब अंडवाहिनी कहलाएगी, और ये नीचे वाला भाग क्या कहलाएगा, अंडाशय कहलाएगा। ठीक है, तो वापस सुनना, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के अंदर फीमेल के अंदर कौन कौन से पार्ट होते हैं, तो सबसे पहले ध्यान देना, ये ओपन होगी किसे, योनि से। किसे ओपन होगी, योनि से। योनि ओपन होगी किसके अंदर, ग्रीवा के अंदर, सर्विक्स के अंदर। सर्विक्स ओपन होगा आगे जाकर किसके अंदर, गर्भाशय के अंदर, यूट्रस के अंदर। और यूट्रस ओपन होगा लेफ्ट एंड राइट किसके अंदर, अंडवाहिनी के अंदर, फैलोपियन नलिका के अंदर। और फैलोपियन नलिका के नीचे, फैलोपियन नलिका के नीचे होगी यहां पर, फैलोपियन नलिका के नीचे जुड़ी हुई होगी, जिसका नाम क्या हो गया हमारा, अंडाशय। क्या होगा यहां पर, अंडाशय होगा। ठीक है, तो इसके अंदर कौन कौन से भाग होंगे, सबसे पहले क्या हो गया अपना female reproductive system, female reproductive system, female reproductive system यानी मादा जनन तंत्र। और मादा जनन तंत्र के कितने भाग होते हैं, दो भाग होंगे, ध्यान देना, सभी सुनेंगे आराम आराम से। दो भाग होंगे, एक तो कौन सा हो गया वही मेल की तरह यानी प्राथमिक जनन अंग। कौन सा हो गया भाई, प्राथमिक जनन अंग यानी प्राइमरी रिप्रोडक्टिव ऑर्गन। और सेकेंडरी वाला कौन सा हो गया, द्वितीयक जनन अंग, द्वितीयक जनन अंग। अब प्राथमिक और द्वितीयक कहने का मतलब क्या हो गया, प्राथमिक कहने का मतलब क्या हो गया, जिसके बिना काम नहीं चलने वाला। अरे जिसके बिना काम नहीं चलने वाला क्या कहलाएगा, प्राथमिक अंग कहलाएगा। यानी जो वेरी वेरी जो इंपॉर्टेंट संरचना होगी फीमेल के अंदर वो कौन सी होगी, तो वो होगी सबसे पहले वाली संरचना, जिसके बिना काम नहीं चलता है उसको क्या बोलेंगे हम, अंडाशय। क्या बोलेंगे इसको, अंडाशय बोलेंगे। अंडाशय कहने का मतलब क्या हो गया, ओवेरी हो गया। ठीक है, तो सभी संरचनाओं को याद करेंगे, एक एक संरचना को सभी हम डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहला वाला कौन सा हो गया, ओवेरी। ओवेरी कहने का मतलब अंडाशय। ठीक है, और बाकी वाली संरचना सेकेंडरी में कौन कौन आएगा, तो सबसे पहला क्या हो गया अपनी योनि। योनि कहने का मतलब वेजाइना। वेजाइना आगे जाकर किसमें खुलेगी, ग्रीवा के अंदर। ग्रीवा यानी क्या हो गया, सर्विक्स। क्या हो गया भाई, सर्विक्स हो गया। और ये आगे जाकर किसमें खुलता है, गर्भाशय में। किसमें खुलेगा, गर्भाशय में। और गर्भाशय किसमें खुलता है आगे जाकर, लेफ्ट एंड राइट अंडवाहिनी में। किसमें खुलेगा भाई, अंडवाहिनी में। अंडवाहिनी कहने का मतलब क्या हो गया, फैलोपियन नलिका। क्या हो गया, फैलोपियन नलिका। अरे बात समझ में आ गई क्या? ठीक है, एक बार वापस देखते हैं। सबसे प्राइमरी ऑर्गन, सबसे प्राथमिक अंग कौन सा हो गया, तो सबसे प्राथमिक अंग हो गया कौन सा वाला, अंडाशय। कौन सा हो गया, अंडाशय, ओवेरी। और सेकेंडरी कौन सा होगा, वेजाइना, ग्रीवा, गर्भाशय और क्या हो गया, अंडवाहिनी। देखो इसको बिल्कुल ही रटने की जरूरत नहीं है, है ना, समझेंगे वापस इसको।
ये देखो डायग्राम देखो, सबसे प्राइमरी कौन सा हो गया भाई? एक नंबर संरचना होगी जिसके बिना काम नहीं चलने वाला, कौन सा हो गया? ओवेरी। बताओ ओवेरी यानी अंडाशय कितने होते हैं? सीधी सी बात है सर, दो होंगे, एक हो गया राइट साइड में, एक कौन सा होगा? लेफ्ट साइड में होगा। और ये सबसे इंपॉर्टेंट संरचना कहलाती है, सबसे महत्वपूर्ण संरचना कहलाती है, तभी तो इसको क्या बोलेंगे? प्राथमिक संरचना। कहने का मतलब क्या हो गया? इसके बिना भाई काम नहीं चलने वाला है, ठीक है। और ये एंटर किसमें होगी? योनि में, यानी योनि में एंटर होगी। ये कैनाल पाई जाएगी, एक लंबी सी संरचना पाई जाएगी जिसको क्या बोलेंगे हम? योनि। योनि और गर्भाशय जहां पर मिलते हैं उसको क्या बोलेंगे हम? सर्विक्स। क्या बोलेंगे? सर्विक्स बोलेंगे। बिल्कुल इसको रटने की जरूरत नहीं है, समझने की कोशिश करो। वेजाइना, वेजाइना किसमें खुलेगी आगे जाकर? योनि किसमें खुलती है? सर्विक्स के अंदर। सर्विक्स कहने का मतलब जहां पर गर्भाशय और वेजाइना आपस में मिलेगी उसको क्या बोलेंगे हम? वेज, उसको क्या बोलेंगे? ग्रीवा बोलेंगे, सर्विक्स बोलेंगे। और आगे ऊपर ये किसमें एक बड़ी सी संरचना होगी, बड़ी सी संरचना होगी जिसको क्या बोलेंगे हम? गर्भाशय। ये गर्भाशय में ओपन हो गया और गर्भाशय के राइट साइड लेफ्ट साइड में एक दो नलियां जाएगी जिसका नाम क्या हो गया? फैलोपियन नलियां हो गया, फैलोपियन ट्यूब हो गया, यहाँ पर अंडवाहिनी हो गया। और अंडवाहिनी के नीचे, अंडवाहिनी के नीचे एक बड़ी बड़ी गोल छोटी छोटी संरचना होगी जिसका नाम क्या हो गया? सबसे महत्वपूर्ण सबसे इंपॉर्टेंट संरचना जिसका नाम क्या हो गया? अंडाशय। क्या नाम हो गया इसका? अंडाशय हो गया। बात समझ में आ गई क्या? तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं किसको? सबसे पहली संरचना, इंपॉर्टेंट संरचना कौन सी होगी हमारी? अंडाशय, ठीक है। तो सबसे पहले लिखो, हेडिंग डाले अंडाशय, अंडाशय। यह प्राथमिक, यह प्राथमिक जनन अंग होता है, यह प्राथमिक जनन अंग होता है। यह एक जोड़ी पाई जाती है, एक जोड़ी पाई जाती है। बताओ कितनी होगी? एक जोड़ी होगी भाई, सीधी सी बात है। एक जोड़ी कहने का मतलब कितने हो गए? दो पीस हो गए, एक इस साइड एक इस साइड, तो कितनी जोड़ी होगी भाई पूरी अपनी? एक जोड़ी हो गई, यानी दो पीस हो गए। नंबर के अंदर कितने हो गए? ये दो हो गए। बात में आ गई क्या? ठीक है। और कहां पर होगी? यह फैलोपियन नलिका के नीचे, यह फैलोपियन नलिका के नीचे। अब आती है सर ये फैलोपियन नलिका, ये क्या मांजरा हो गया? तो फैलोपियन नलिका कहने का मतलब क्या हो गया? वही अपना हिंदी नाम अंडवाहिनी। क्या नाम हो गया इसका? अंडवाहिनी। ये अंडवाहिनी के नीचे, फैलोपियन नलिका के नीचे, नलिका के नीचे पेशियों से जुड़ी होती है, से जुड़ी होती है।
बातें समझ में आ रही है क्या? बिल्कुल एकदम। ये देखो किससे जुड़ी हुई, फैलोपियन नलिका, फैलोपियन नलिका के नीचे, और यहाँ पर क्या होगा, कुछ उ-, म-, मसल्स होगी, पेशियां होगी, उस पेशियों के सहायता से ये जुड़ी हुई होगी। ठीक है, यह प्राथमिक जनन अंग होगा। यह एक जोड़ी पाई जाती है फैलोपियन नलिका के नीचे, पेशियों से जुड़ी हुई संरचना होती है। बात समझ में आ गई क्या? अब क्या करेंगे हम, इस अंडवाहिनी को हम बाहर निकालते हैं। एक अंडवाहिनी को बाहर निकालते, सॉरी अंडाशय को, एक अंडाशय को बाहर निकालते हैं और बाहर निकालने के बाद उसकी संरचना को देखते हैं तो इसकी संरचना कुछ ऐसी पाई जाती है जिसके अंदर की साइड में उपकला पाई जाती है, जननिक उपकला। कौन सी वाली उपकला? जननिक उपकला। ये पाई जाती है इसके अंदर जननिक उपकला, जननिक उपकला, जननिक उपकला यानी जर्मिनल एपिथेलियम पाई जाती है इसके अंदर। और इसकी साइज होगी वो कितनी होगी, two to four centimetre. Size कितनी होगी इसकी, टू टू फोर सेंटीमीटर इसकी साइज होगी। बात करेंगे इसका कार्य क्या होगा, इसका कार्य क्या होगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कार्य। इसका कार्य क्या हो गया भाई, इसका कार्य सीधी सी बात है अंडाणु निर्माण करना। किसका निर्माण करना, अंडाणुओं का निर्माण करना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। बात की थी निषेचन क्या होगा, यानी हम रिप्रोडक्शन के बारे में पढ़ रहे हैं, लैंगिक जनन के बारे में पढ़ रहे हैं। लैंगिक जनन कहने का मतलब जिसके अंदर मेल गैमेट शुक्राणु तथा अंडाणु आपस में मिलेंगे, आपस में मिलेंगे, यही तो क्या कहलाता है भाई अपना निषेचन। क्या कहलाएगा, निषेचन कहलाएगा, यानी फर्टिलाइजेशन कहलाता है। अब अंडाणु बनाने तो पड़ेंगे, हम जानते हैं अंडाणु कौन बनाएगा, फीमेल बनाने का काम करेगी। फीमेल के अंदर कौन बनेगा, अपना अंडा से। कौन बनाएगा, अंडा से यहां पर बनाने का काम करेगा। तो क्या हो गया, अंडाणुओं का निर्माण करना। किसका निर्माण करना, अंडाणुओं का निर्माण करना। बहुत बढ़िया, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अंडाणुओं का निर्माण कौन करेगा, आज के बाद में अंडा से करेगा। कौन करेगा, अंडा से करेगा। और किसका निर्माण करना, हार्मोन का निर्माण करना, हार्मोन का निर्माण करना। बताओ फीमेल के अंदर हार्मोन कौन से आपको याद आ रहा होगा, फीमेल के अंदर हार्मोन कौन से हो गए भाई, ईस्ट्रोजन, और कौन से हो गए, प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन। और मेल के अंदर कौन से होते हैं, मेल के अंदर कौन से होते हैं भाई, मेल के अंदर होते हैं कौन से वाला, टेस्टोस्टेरोन हार्मोन होते हैं। तो इसमें क्या हो गया, एस्ट्रोजन, एस्ट्रोजन व प्रोजेस्ट्रॉन, प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन का निर्माण करना, हार्मोन का निर्माण करना।
बहुत बढ़िया, इसका काम क्या हो गया? दो काम हो गए इसके, कौन कौन से सभी सुनेंगे। काम नंबर वन, काम नंबर वन हो गया इसका कि सबसे पहला काम ये बनी ही किसके लिए? अंडा, अंडाणु बनाने के लिए बनी, तभी तो उसका नाम क्या पड़ा, यानी अंडा से पड़ा। यानी क्या बनाएगी ये? अंडाणु बनाएगी, यानी ओवम बनाने का काम करेगी, ये एग बनाने का काम करेगी। सेकंड काम क्या हो गया भाई इसका? तो सेकंड काम हो गया हार्मोन बनाना। हार्मोन कौन सा वाला? टेस्टोस्टेरोन और कौन सा हो गया? प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन बनाना। टेस्टोस्टेरोन हार्मोन और कौन सा वाला? प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन बनाना। अब देखो मजे की बात सुनो, अब मजे की बात सुनो कि इसका कार्य क्या हो गया, ये दो काम हो गए, ठीक है। एक बार वापस बता दो सारी शांति के लिए। सबसे पहले बात करेंगे अंडाशय की। फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम को हमने पूरा खोल के दो भाग के अंदर व्यवस्थित कर लिया। एक तो हो गया अपना बाहर वाला जो बाहर से दिखाई देगा, जिसको क्या बोलेंगे हम, एक्सटर्नल जेनिटेलिया बोलेंगे, यानी बाहरी जनन अंग बोलेंगे। हम बाहरी जनन अंग के बारे में बिल्कुल ही बातें नहीं करेंगे। जब आप बड़े हो जाओगे, अब ना बच्चे बोलेंगे कि सर इतने और भी ज़्यादा कितने बड़े होंगे, जब आप इलेवन ट्वेल्थ में चले जाओगे तब वहाँ पर आपको पढ़ाया जाएगा एक्सटर्नल जेनिटेलिया के बारे में। अभी बस इंटरनल जेनिटेलिया यानी अंदर वाला आंतरिक संरचना। आंतरिक संरचना के अंदर बताओ सबसे पहले योनि, वेजाइना। वेजाइना किसमें खुलेगी? बहुत बढ़िया, किसके अंदर? सर्विक्स के अंदर खुलेगी। और सर्विक्स आगे जाकर किसमें खुलेगा? गर्भाशय के अंदर खुलेगा, यूट्रस के अंदर खुलेगा। यूट्रस के दोनों साइड, हाँ बहुत बढ़िया, कौन सी वाली? फैलोपियन नलिका, अंडवाहिनी। अंडवाहिनी के नीचे होता अपना कौन? अंडाशय। अंडवाहिनी के नीचे कौन हो गया अपना? अंडाशय। बहुत बहुत बढ़िया। तो हमने डिस्कस किया था, उसको दो भाग के अंदर डिवाइड कर दिया, कौन कौन सा? प्राथमिक और कौन सा हो गया द्वितीयक जनन अंगों के बारे में। प्राथमिक जंगों, प्राथमिक जनन अंगों के बारे में कौन सा हो गया? सबसे पहला वाला हो गया कौन सा अपना? अंडाशय। जो भी अंडाशय होगा वो दो से चार सेंटीमीटर लंबाई होगी उसकी, और कहां पर होगा? फैलोपियन ट्यूब के नीचे स्थित होगा। और इसके कार्य की बात करें, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, तो इसका कार्य क्या हो गया? बहुत बढ़िया, इसका कार्य क्या हो गया सर? अंडाणु का निर्माण करना। और सेकंड काम क्या हो गया? हार्मोन बनाना। कौन सा कौन सा हार्मोन होगा? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, एस्ट्रोजन और कौन सा वाला हो गया? Progesterone hormone. अरे फीमेल के अंदर दो ही हार्मोन बनते हैं, एस्ट्रोजन और कौन सा हो गया अपना? प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन का निर्माण करना। बात में आगे क्या? तो चलो अगली वाली स्ट्रक्चर चलते हैं। नेक्स्ट स्ट्रक्चर, नेक्स्ट स्ट्रक्चर कौन सी आएगी अभी अपनी? स्टार्ट करते हैं द्वितीयक जनन अंग। द्वितीयक जनन अंग, द्वितीयक जनन अंग कहने का मतलब क्या हो गया? Secondary reproductive organ. Secondary reproductive organ बताओ कौन सा होगा सेकेंडरी के अंदर? सबसे पहला एक नंबर करके कौन आएगा भाई? सर्विक्स। सर्विक्स यानी ग्रीवा तथा वेजाइना, यानी योनि तथा योनि व ग्रीवा, योनि व ग्रीवा, यानी क्या हो गया? Vagina, vagina and सर्विक्स। बहुत बढ़िया, वेजाइना एंड सर्विक्स की बात करेंगे। अब देखो वेजाइना एंड सर्विक्स क्या होगा, ये हो गया भाई अपना गर्भाशय और ये हो गया भाई अपना क्या कहलाएगा, वेजाइना। वेजाइना यानी इसको हिंदी में क्या बोलेंगे, योनि। और जहां पर ये गर्भाशय मिलेगा आपस में उसको क्या बोलेंगे, जहां पर ये गर्भाशय आपस में मिलेगा क्या कहलाएगा वो, वो कहलाएगा ग्रीवा कहलाएगी। क्या कहलाएगी वो, ग्रीवा कहलाएगी। बात समझ में आ रही है क्या आपको? यानी योनि तथा ग्रीवा, अरे सुनना बड़े ध्यान से सुनना, योनि तथा गर्भाशय आपस में मिलेंगे उस स्थान को क्या बोलेंगे हम, ग्रीवा बोलेंगे। अब देखो सुनना, इसका काम क्या हो गया, इसके बारे में बात करेंगे। एक लंबी सी पाइप समान संरचना होगी, एक लंबी सी संरचना होगी, एक लंबी सी संरचना होगी इसके अंदर, और जिसकी लंबाई कितनी होगी, आठ से दस सेंटीमीटर। कितनी होगी इस वेजाइना और सर्विक्स की लंबाई कितनी होगी, आठ से दस सेंटीमीटर, आठ से दस सेंटीमीटर इसकी लंबाई होगी, ठीक है। और अब बात करेंगे इसका कार्य क्या हो गया, इसका कार्य क्या हो गया, तो मेल होता है, जो मेल है, जो नर है, वो क्या करेगा, पेनिस को यहीं एंटर करेगा, पेनिस को यहीं एंटर करेगा, यानी संभोग की क्रिया के अंदर ये हेल्प करेगा, मैथुन की क्रिया में ये हेल्प करता है। और इसका काम क्या हो गया, बहुत बढ़िया, इसका कार्य हो गया कि जो यहां पर बच्चा गर्भाशय के अंदर बच्चे का क्या हो जाएगा, परिपक्वन हो जाएगा उसका, वो मैच्योर हो जाएगा। जब पूरे बच्चे का निर्माण हो जाएगा तब अकाउचमेंट के अंदर क्या होगा, हेल्प करेगा, यानी प्रसव के अंदर हेल्प करेगा। बच्चा इसी कैनाल के द्वारा, इसी रास्ते से बच्चा बाहर आता है, जिसका नाम क्या हो गया, ग्रीवा, और क्या हो गया, योनि हो गया। तो हम दोनों को मिला के हम क्यों नहीं बोल दें कि बर्थ कैनाल, क्या बोलेंगे इसको, बर्थ कैनाल बोलेंगे। अरे बर्थ कैनाल हमने क्यों बोला, बड़े ध्यान से सुनना। सबसे पहली बात तो क्या होगी कि ये आठ से दस सेंटीमीटर एक लंबी सी संरचना होती है, आठ से दस सेंटीमीटर लंबी संरचना होगी। इसका कार्य क्या हो गया, करती क्या है, तो इसका कार्य क्या हो गया, संभोग की क्रिया यहीं, संभोग की क्रिया जो होती है वो यही संपन्न होती है। मेल होगा वो पेनिस को, अपने शिशन को इसी पार्ट्स के अंदर वो एंटर करेगा। और इसके अंदर क्या होगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, जो बच्चे का मैच्योरेशन होगा, पूरा बच्चा परिपक्व हो जाएगा, मैच्योर होने के बाद में इसी रास्ते से बॉडी से बाहर आएगा, यानी प्रसव की क्रिया इसी कैनाल से संपन्न होगी। इसलिए इसको क्या बोलेंगे हम, इसलिए इसको बोलेंगे बर्थ कैनाल बोला जाएगा। क्या बोला जाएगा इसको, बर्थ कैनाल बोला जाएगा। तो चलो लिखते हैं इसके बारे में। यह आठ से दस सेंटीमीटर, यह आठ से दस सेंटीमीटर लंबी संरचना होती है। कैसी संरचना होती है भाई, लंबी संरचना होगी। बात में आ गई क्या? और <clears throat> और क्या भाई हो गया, सेकंड पॉइंट क्या हो गया, यह मैथुन की क्रिया संपन्न होती है। मैथुन की क्रिया यहां पर संपन्न होती है।
इसे क्या बोलेंगे हम? बर्थ कैनाल भी कहते हैं। क्या बोलेंगे इसको? Birth canal. <clears throat> भ्रूण के परिपक्वन, परिवर्धन के बाद, देखो बात को सुनना, यह आठ से दस सेंटीमीटर लंबी सी संरचना होगी जिसके अंदर क्या होगा, मैथुन की क्रिया यहीं संपन्न होती है। अगला पॉइंट क्या हो गया कि पूरा भ्रूण का क्या हो गया, यहां पर परिवर्धन हो गया। परिवर्धन कहने का मतलब विकास हो गया। विकास होने के बाद में यह इसी रास्ते से, इसी कैनाल से बॉडी से बाहर आएगा, इसलिए इसको क्या बोलेंगे हम, बर्थ कैनाल बोलते हैं। ठीक है, भ्रूण के परिवर्तन के बाद इसी रास्ते से शरीर से बाहर निकलता है, इसलिए इसे, इसलिए इसे बर्थ कैनाल, क्या बोलेंगे अपन इसको, बर्थ कैनाल भी कहते हैं। क्या बोलेंगे इसको, बर्थ कैनाल भी कहते हैं। बात में आ गई क्या? और, और इसका काम क्या हो गया, यह <clears throat> फीमेल के अंदर एक साइकिल चलेगा जिसका नाम क्या हो गया, मेंस्ट्रुअल साइकिल, एमसी साइकिल। उस एमसी साइकिल के अंदर भी जो ब्लीडिंग होगी वो भी इसी रास्ते से होगी। बात में आ गई क्या? तो इसके काम हो गए। एक तो सबसे पहला काम क्या हो गया कि मेल अपना पेनिस को इसी रास्ते के अंदर एंटर करता है, ठीक है, शुक्राणुओं को अंदर डालता है यहां से। और इसका कार्य क्या हो गया, इसको क्या बोलेंगे, बर्थ कैनाल बोलेंगे, यानी जो बच्चा होगा वो इसी रास्ते से बाहर आएगा, यानी क्या हो गया, ग्रीवा और योनि। और क्या होगा, जो एमसी साइकिल चलती है, जो मेंस्ट्रुअल साइकिल चलती है, उसके अंदर जो ब्लीडिंग होगी वो भी इसी रास्ते से होगी। बातें समझ में आ गई क्या? तो चलो आगे चलते हैं। नेक्स्ट संरचना, नेक्स्ट संरचना कौन सी आएगी अपनी, यूटेरस। कौन सी आएगी, यूटेरस आएगी। ठीक है, यूटेरस कहने का मतलब गर्भाशय, गर्भाशय, यूट्रस। देखो ये संरचना कैसी होती है, ऐसी संरचना, ऐसी कहने का मतलब कैसा हो गया, ये पियर शेप यानी नाशपाती आकार की संरचना होती है।
कैसी संरचना होगी ये? नाशपाती आकार की संरचना होगी और इसके अंदर अलग अलग लेयर्स पाई जाएंगी। ये एकदम बिल्कुल ही थिक बड़ी सी संरचना होगी, पेशियों की बनी हुई, मसल्स की बनी हुई संरचना होगी और इसके अंदर तीन अलग अलग लेयर्स पाए जाते हैं। लेयर्स कहने का मतलब क्या हो गया? परतें पाई जाती हैं। यहाँ पर सबसे बाहर वाली जो परत होगी इसके अंदर वो कौन सी होगी? पेरीमेट्रियम। कौन सी होगी भाई? पेरीमेट्रियम। पेरीमेट्रियम। बीच वाली जो मोटी सी थिक लेयर होगी जिसका नाम हो गया मायोमेट्रियम। क्या कहेंगे इसको? मायोमेट्रियम कहेंगे। और सबसे अंदर वाली जो लेयर होगी जिसका नाम क्या हो गया? एंडोमेट्रियम। कौन सा हो गया? एंडोमेट्रियम। ठीक है, तो अपना जो गर्भाशय होगा, यूट्रस होगा, उस यूट्रस का आकार कैसा होगा? नाशपाती आकार का। कैसा होगा? नाशपाती आकार का होगा। और इसके अंदर कितनी लेयर्स पाई जाती हैं? मसल्स की बनी हुई लेयर्स पाई जाती है इसके अंदर। और इसकी कितनी लेयर होगी? तीन लेयर होगी। कौन कौन सी? पेरीमेट्रियम, मायोमेट्रियम, एंडोमेट्रियम। एक बार सभी बोलेंगे कौन कौन सी होगी भाई? हाँ, बहुत बढ़िया, पेरीमेट्रियम, मायोमेट्रियम और कौन सी होगी? एंडोमेट्रियम। सबसे बाहर वाली होगी वो कौन सी होगी? अपनी पेरीमेट्रियम होगी। और ध्यान देना, जब भ्रूण का क्या हो जाएगा यहाँ पर परि मतलब निषेचन हो गया, निषेचन के बाद में इसका क्या हो जाएगा? विदलन हो जाएगा। विदलन कहने का मतलब दो कोशिका से चार कोशिका, चार कोशिका से आठ कोशिका और आठ से सोलह कोशिका, और जाके यहां पर जो गर्भाशय की जो आंतरिक दीवार है, कौन सी वाली? एंडोमेट्रियम। ये एंडोमेट्रियम के अंदर जाके चिपक जाता है, एंडोमेट्रियम के अंदर जाके चिपक जाता है। भ्रूण का जैसे ही परिपक्वन हुआ, परिपक्वन होने के बाद में क्या होगा? वो चिपक जाएगा, उसकी दीवार के अंदर चिपक जाएगा। कहां पर चिपकेगा वो? एंडोमेट्रियम के अंदर। कहां पर होगा चिपकेगा वो? एंडोमेट्रियम के अंदर चिपकेगा और वहां पर क्या होगा? इस भ्रूण को पोषण मिलता रहेगा। बात में आगे क्या? तो इसका कार्य क्या हो गया? बहुत बढ़िया, यह नाशपाती आकार की संरचना होगी और इसमें आवरण पाए जाते हैं। आवरण, आवरण कहने का मतलब उसके अंदर परतें पाई जाती हैं। परतें, परतें, परतें कौन कौन सी बताओ भाई जल्दी से। तो परतें होगी सबसे पहले वाली कौन सी होगी? पेरीमेट्रियम। कौन सी होगी? पेरीमेट्रियम। सेकंड वाले कौन सी? मायोमेट्रियम। कौन सी होगी? मायोमेट्रियम होगी। पेरीमेट्रियम, मायोमेट्रियम और कौन सी वाली होगी? एंडोमेट्रियम। कौन सी होगी भाई? एंडोमेट्रियम होगी। तो गर्भाशय की कितनी दीवारें होगी? तीन दीवारें। कौन कौन सी? पेरीमेट्रियम, मायोमेट्रियम और कौन सी होगी? एंडोमेट्रियम। अरे बातें समझ में आ रही है क्या आपको? गर्भाशय कैसी होगी? गर्भाशय पेशियों की बनी हुई संरचना होगी। कैसी होगी? हाँ बहुत बढ़िया, पेशियों की बनी हुई संरचना होगी, जिसकी बाहर वाली लेयर क्या कहलाएगी? पेरीमेट्रियम। बीच वाली क्या कहलाएगी? मायोमेट्रियम। सबसे अंदर वाली लेयर क्या कहलाएगी? वो एंडोमेट्रियम कहलाएगी। अब बात करेंगे इसका कार्य क्या हो गया और इसका आकार कैसा हो गया? नाशपाती आकार। इसका कार्य क्या हो गया?
इसका कार्य क्या होगा? देखो <clears throat> यहाँ पर एक बात बताई गई कि ये करेगा क्या, जो भी अपना भ्रूण था उस भ्रूण का यहाँ पर क्या होगा, अंतर्रोपण होगा। अरे बहुत बढ़िया, भ्रूण का यहाँ पर क्या हो गया, परिवर्धन हो गया। परिवर्धन होने के बाद में क्या होगा, ये इसी दीवार के अंदर जाके, गर्भाशय के अंदर जाके चिपकेगा और नौ महीने तक वहां पर उसका क्या होगा, पूरी तरीके से क्या होगा, परिपक्वन होगा, उसके अंदर अंगों का निर्माण होगा और कंप्लीट बच्चे का निर्माण हो जाएगा। तो भ्रूण का परिवर्धन कहां पर होगा, गर्भाशय की दीवार में। कहां पर होगा, गर्भाशय की दीवार में। और गर्भाशय की दीवार में अभी कौन सी दीवार होगी, तो एंडोमेट्रियम के अंदर जाके वो चिपक जाएगा। बात समझ में आ रही क्या, वो एंडोमेट्रियम के अंदर जाके चिपक जाएगा। इस प्रक्रिया को बोलेंगे हम अंतर्रोपण। क्या बोलेंगे इसको, अंतर्रोपण। कहने का मतलब इंप्लांटेशन। क्या बोलेंगे इसको, हाँ बहुत बढ़िया, इंप्लांटेशन। तो बात आती है कि गर्भाशय का कार्य क्या हो गया, गर्भाशय का काम क्या हो गया, है ना। ये मतलब बिल्कुल सुंदर दिखने के लिए नहीं बनाया गया, इसका काम होगा, है ना। तो इसका काम क्या हो गया, भ्रूण का, भ्रूण का अंतर्रोपण। भ्रूण का अंतर्रोपण कहने का मतलब क्या हो गया, इंप्लांटेशन। और वहीं उस बच्चे को क्या मिलेगा, न्यूट्रिशन मिलेगा, पोषण मिलेगा और बच्चा धीरे धीरे उसके अंदर विकास होता जाएगा और बच्चा बड़ा होता जाएगा। बातें समझ में आ रही है कि आपको, भ्रूण का अंतर्रोपण गर्भाशय में होता है, गर्भाशय में होता है। ये सारी चीजें अपने आगे काम आएगी, ध्यान देना, आगे काम आएगी, है ना। जब हम चैप्टर के भाई अंत में प्रोसेस पढ़ेंगे, प्रक्रिया को पढ़ेंगे। बात में आगे क्या, तो इसका काम क्या हो गया, भ्रूण का क्या करना, इंप्लांटेशन करना। इंप्लांटेशन कहने का मतलब क्या हो गया, इसका क्या करना, अंतर्रोपण करना। लिख दो इसको। अगली वाली संरचना को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट स्ट्रक्चर कौन सी वाली आएगी भाई, नेक्स्ट स्ट्रक्चर सीधी सी बात है, जल्दी से एक बार शांति के लिए नाम बताएंगे। ये वाली संरचना क्या कहलाएगी भाई, अपनी वेजाइना। क्या कहलाएगी, वेजाइना कहलाएगी। हाँ एक बता देता हूं बात आपको, ये सारी की सारी चीजें किसमें पाई जाएगी, केवल और केवल फीमेल के अंदर पाई जाएगी, मेल के अंदर नहीं पाई जाएगी। कोई जिद नहीं करेगा बच्चा, है ना, कि सर ये मेरे में पाया जाता है, नहीं, ये केवल और केवल फीमेल में पाई जाएगी, है ना, ठीक है। योनि और ये क्या हो गया, ग्रीवा हो गया, सर्विक्स हो गया। आगे जाकर किसमें खुलेगा ये, बहुत बढ़िया, गर्भाशय के अंदर खुलेगा, यूट्रस में खुलेगा। और ये वाली क्या होगी, अंडवाहिनी। क्या होगी, अंडवाहिनी। कहने का मतलब फैलोपियन ट्यूब। और फैलोपियन ट्यूब के नीचे संरचना होगी जिसका नाम क्या हो गया, अंडाशय। नाम क्या हो गया इसका, अंडाशय हो गया, ठीक है। तो स्टार्ट करेंगे, अंडाशय हमारी संरचना हो गई, योनि वेजाइना दोनों होगी, गर्भाशय। स्टार्ट करेंगे किसको, अंडवाहिनी को। अंडवाहिनी ओविडक्ट यानी फैलोपियन ट्यूब को स्टार्ट करेंगे, ठीक है। <clears throat> स्टार्ट करते हैं अंडवाहिनी।
अंडवाहिनी। अब इस अंडवाहिनी के और क्या क्या नाम है, इसे क्या बोलेंगे हम? फैलोपियन ट्यूब बोलेंगे। अगर अंडवाहिनी आ जाए, फैलोपियन ट्यूब आ जाए, ओविडक्ट आ जाए तो बिल्कुल ही घबराना बिल्कुल ही नहीं है, है ना। अंडवाहिनी या फिर इसको क्या बोला जाता है? फैलोपियन ट्यूब, फैलोपियन ट्यूब, या फिर इसको क्या बोलेंगे हम? ओविडक्ट। क्या बोलेंगे इसको? ओविडक्ट बोलेंगे। इसके इतने सारे नाम होते हैं। अब बात आती है कि ओविडक्ट, देखो ये वाली होगी हमारी ओविडक्ट, ये वाली, ये वाली होगी ओविडक्ट। ये हो गया गर्भाशय। देखो आप बिल्कुल एकदम सिंपल डायग्राम बना दिया है। ये वाला जो पाइप कहलाएगा, ये वाला, ये पूरा वैसे तो क्या कहलाएगा? अपनी ओविडक्ट कहलाएगी। क्या कहलाएगी? ओविडक्ट कहलाएगी। बात को समझना बिल्कुल एकदम आराम से। ये पूरा पाइप, ये पूरी संरचना क्या कहलाएगी? अपनी ओविडक्ट कहलाएगी, यानी क्या कहलाती है? अंडवाहिनी। क्या कहलाएगी? अंडवाहिनी कहलाएगी, यानी फैलोपियन नलिका कहलाती है। बिल्कुल एकदम आराम आराम से समझना। और इसके अंदर जो ये पतला आपको बिल्कुल एकदम दिख रही है ना, पतली संरचना, बिल्कुल एकदम पतली संरचना है ना, संकीर्ण संरचना, इसको बोलते हैं हम <clears throat> इथमस। क्या बोलेंगे अपन इसको? इथमस बोलेंगे। और जो फूला हुआ जो भाग है वो कहलाता है एम्फूला। क्या कहलाएगा? एम्फूला कहलाएगा। और ये वाला जो फिम्ब्री कहलाएगा, क्या कहलाएगा? फिम्ब्री कहलाएगा। जो अंगुलियों के समान जो संरचना पाई जाती है, फिंगर लाइक स्ट्रक्चर पाई जाती है, जिसको क्या बोलेंगे हम? फिम्ब्री बोलेंगे। अब टोटल इसकी लेंथ की बात करें, इसकी लेंथ कितनी होगी? 10 से 12 सेंटीमीटर, 10 से 12 सेंटीमीटर लंबी संरचना होगी। 10 से 12 सेंटीमीटर लंबी संरचना होगी। अरे ये हो गया गर्भाशय, हो गया गर्भाशय के लंबी लंबी पतली सी बिल्कुल संरचना पाई जाएगी, जिसको क्या बोलेंगे हम? अंडवाहिनी बोलेंगे। क्या बोलेंगे इसको? अंडवाहिनी। और अंडवाहिनी की लंबाई कितनी होगी? 10 से 12 सेंटीमीटर। कितनी होगी भाई? 10 से 12 सेंटीमीटर लंबाई होगी। इसके भाग कितने हो गए? तो इसके तीन भाग होते हैं। कौन कौन सा? इथमस, एम्फुला और कौन सा हो गया? फिम्ब्री। इथमस, एम्फुला और कौन सा हो गया? फिम्ब्री। अब देखो इसकी बात समझो, बात समझो। यहां पर क्या हो गया? नीचे आपको सबको याद होगा, यहां पर नीचे कौन होता है? अंडाशय होगा। कौन होगा? अंडाशय। तो अंडाशय क्या करेगा? यहां पर अंडाणु बनाएगा और अंडाणु इसको पकड़ ले जाएंगे और यहां पर आ जाएगा अंडाशय। कहां पर आ जाएगा? अपने एम्फुला के अंदर आ जाएगा। एम्फुला के अंदर आ जाएगा। एम्फुला अंडवाहिनी का एक भाग होगा जिसका नाम क्या हो गया? एम्फुला। और यहां से आते हैं शुक्राणु, यहां पर आते हैं शुक्राणु बहुत सारे।
लाखों करोड़ों शुक्राणु आएंगे और यहां पर आके क्या हो जाएगा, शुक्राणु आपस में मिल जाएगा, शुक्राणु आपस में मिल जाएगा, शुक्राणु और अंडाणु आपस में मिल जाएंगे, आत्मा का परमात्मा से मिलन हो जाएगा और इसको क्या बोलेंगे हम, निषेचन। क्या बोलेंगे हम इसको, निषेचन बोलेंगे। तो बताओ निषेचन की क्रिया कहां संपन्न होगी, अपनी अंडवाहिनी में। कहां पर संपन्न होगी, अपनी अंडवाहिनी में, फैलोपियन ट्यूब में। अगर अंडवाहिनी के अंदर भी पूछा जाए कि निषेचन की प्रक्रिया कहां पर संपन्न होगी, तो बहुत बढ़िया, किसमें संपन्न होगी, अपनी एम्फुला के अंदर। एक बार वापस समझना बिल्कुल शांति के लिए, अंडवाहिनी की लंबाई कितनी, हाँ बहुत बढ़िया, आठ से दस से बारह सेंटीमीटर अप्रोक्स इसकी लंबाई होगी। ये दोनों साइड होगी, यानी कितनी होगी, ये दो होगी। नंबर के अंदर कितनी होगी, दो होगी, सीधी सी बात है। आठ से दस से बारह सेंटीमीटर इसकी लंबाई होगी। इसके कितने भाग हो गए, हाँ इसके तीन भाग, कौन कौन सा, इथमस, एम्फुला और कौन सा हो गया, फिम्ब्री। कौन सा हो गया, इथमस, एम्फुला और कौन सा हो गया, फिम्ब्री हो गया। ठीक है, तो सारी चीजों को लिखते हैं एक बार। यह दस से बारह सेंटीमीटर लंबी होती है, लंबी होती है, ठीक है, आठ दस से बारह सेंटीमीटर लंबी होगी। इसके भाग, इसके भाग कौन कौन सा होगा, सबसे पहला कौन सा हो गया, इथमस, एकदम बिल्कुल ये संकीर्ण संरचना होगी, जो पतली वाली संरचना होगी इंथमस। और जो फूला हुआ, जो फूला उसका नाम क्या हो गया, एम्फुला। क्या हो गया, एम्फुला। और नीचे वाली कौन सी होगी, इसको क्या बोलेंगे हम, फिम्ब्री बोलेंगे या फिर क्या बोलेंगे इसको, इनफंडिबुलम या फिम्ब्री, दोनों एक ही बात होती है। कार्य की बात करेंगे इसका, वेरी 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 इंपॉर्टेंट कार्य क्या हो गया इसका, निषेचन, निषेचन फैलोपियन नलिका में, बात में आ गई क्या, निषेचन कहां पर होगा अपना, फैलोपियन नलिका में। तो इसका कार्य क्या हो गया, <clears throat> फर्टिलाइजेशन कराना, यानी क्या करना, इसके अंदर क्या होगा, निषेचन होगा। अरे बात समझ में आएगी क्या, ठीक है। तो फैलोपियन नलिका के कितने भाग हो गए अपने, तीन भाग हो गए, इथमस, एम्फुला और कौन सा हो गया, फिम्ब्री हो गया। <clears throat> अभी तक हमने पढ़ लिया था किसके बारे में, मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम और फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, और जिसके अंदर हमने अलग-अलग पार्ट्स की बात की थी। मेल के अंदर किसकी बात की हमने, प्राथमिक और द्वितीयक। फीमेल के अंदर भी बात की हमने प्राथमिक और द्वितीयक। उससे पहले <clears throat> अभी मैं आपको बता देता हूं, आगे वाली हम पढ़ेंगे स्टेप। स्टेप कहने का मतलब प्रोसेस, प्रोसेस कहने का मतलब क्या हो गया कि अब <clears throat> हमने बात की थी जनन की बात की थी। जनन कहने का मतलब क्या हो गया, भाई साहब से एक छोटे से बच्चे का निर्माण होना, यानी उसके ही जैसे नई संतति का निर्माण होना क्या कहलाएगा, जनन कहलाता है। अब जनन की कौन-कौन सी विधियां पाई जाती है, दो विधियां पाई जाती हैं, लैंगिक और अलैंगिक, सेक्सुअल और कौन सी होगी अपनी एसेक्सुअल। अब आगे हम बात करेंगे कि उसकी कौन-कौन से स्टेप्स होते हैं। स्टेप कहने का मतलब उसके कौन-कौन से चरण होंगे, किस प्रकार होगा। तो सबसे पहले क्या होगा, युग्मक जनन। क्या होगा, युग्मक जनन।
युग्मक जनन। अब युग्मक जनन कहने का मतलब क्या होगा? गैमेटोजेनेसिस, यानी शुक्राणु और अंडाणु का बनना क्या कहलाएगा? गैमेटोजेनेसिस, युग्मक जनन। अब समझना, देखो हमें तो अभी तक तो क्या देखा हमने, अंगों के बारे में देखा, फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन और मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन के बारे में देखा, केवल और केवल उसकी संरचना के बारे में देखा, सिस्टम के बारे में देखा है। आगे हम डिस्कस करेंगे ये होता कैसा सारी प्रोसेस, यानी बच्चे का निर्माण कैसे होगा, नई संतति का निर्माण कैसे होगा। तो सबसे पहले क्या करेंगे, शुक्राणु का निर्माण होगा, अंडाणु का निर्माण होगा, प्रक्रिया कहलाएगी क्या? युग्मक जनन कहलाएगी। युग्मक जनन के बाद में क्या होगा? निषेचन होगा। क्या होगा भाई? निषेचन होगा। युग्मक बन गए, युग्मक बनने के बाद में क्या होगा? निषेचन होगा। निषेचन कहने का मतलब क्या हो गया? फर्टिलाइजेशन होगा। फर्टिलाइजेशन हो गया, फर्टिलाइजेशन के बाद में क्या होगा? विदलन होगा। उसके अंदर विदलन क्या होगा जब हम समझेंगे तब देखेंगे, यानी क्या होगा? विदलन होगा। विदलन क्लीवेज, क्लीवेज होगा और तथा क्या होगा? क्लीवेज तथा यहां पर क्या होगा? अंतर्रोपण। क्या होगा? अंतर्रोपण होगा, अंतर्रोपण होगा यानी इंप्लांटेशन होगा। उसके बाद में क्या होगा? प्रसव होगा। क्या होगा? सीधा प्रसव होगा। बधाई हो, बच्चा तैयार हो गया है। ये सारी चीजें हम पूरे एक एक स्टेप के अंदर देखेंगे। तो कितने स्टेप के अंदर होगा ये? चार स्टेप के अंदर होगा। कौन कौन से स्टेप हो गए? सबसे पहला क्या हो गया? युग्मक जनन हो गया, निषेचन हो गया, विदलन हो गया और कौन सा हो गया? प्रसव हो गया। बातें समझ में आ रही है क्या आपको? तो सबसे पहले बात करेंगे हम किसकी? युग्मक जनन की। किसकी बात करेंगे हम? युग्मक जनन की बात करेंगे। युग्मक जनन कहने का मतलब क्या हो गया? गैमेटोजेनेसिस हो गया। उसकी बात करेंगे हम नेक्स्ट क्लास में। ओके, वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।